हालो गाइज वेलकें बेक तो सक्सेस्ट बंड एवेटो सक्सेस्ट आइम योगेश वर्म एक वाफिर से आप सभी का स्वागत करता हूं सक्सेस्ट बंड एजुकेशन के ऑफिसली यूटूब चनल पहूं तो फ्रेंट्स फर्श्ट आप विश्ट आप यू फैमली वेरी वे सब्सक्राइब करना है तो जैसे आप सब्सक्राइब करना है ताकि हर क्लास का नौटिफिकेशन सिधा आपके पास पहुंच जाए तो आपके साथ चुड़े हैं एक बाफिर से नंबर सिस्टम पे और आज जो हम टॉपिक कवर करेंगे फ्रेंस वो करेंगे तो जैसे आप सभी जानते हैं कि नंबर सिस्टम पे दो क्लस्स आपकी पहले हो चुके रिमेंडर थेयोर्म पे और टाइपस ऑफ नंबर पे आज हम करेंगे डैसे मलें फ्रेक्शन और आई भी एकजाम के पॉइंट आफ विव से यह आपका कवर हो जाएगा नंबर सिस्ट पूरा हो जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंट के साथ सेर कर देना अगर कोई डाउट कंप्लेंट सेजिशन या फीडबैक अगर आप देना चाहते हैं तो मुझे डिरेक्ट कमेंट कर सकते हैं या फिटेलेग्र अगर ने किया तो अभी जाइन कर लिए उसका लिंक आपको वीडियो के डिया स्क्राइशन में मिल जाएका ठीक है तो फ्रेंट सलते हैं आज की क्लास की तरफ आज सबसे पहले हम जो आपको लाश्ट सेस्न में प्रैक्टिस के शिशन दिया था उसका सोलुशन देखेंगे तो जो क्रेंट तो सम आफ त्री कंजिगेटिव और नेच्रल नंबर इस एवन दा स्मॉल इस त्री नंबर इस लगाता तीन प्रैकर तक विश्रम संख्यां का यह स्तासी है तो इनमें से सबसे चोटी संख्या क्या होगी ठीक है तो देखते हैं फ्रेंट इसका सोलुशन ल है यह कुर आपका एक specific 4 अब इसने का आइकंगी लगातार तीन विश्रम संख्यां का जो कि सम है 37 के मतलब संख्य कुन को दिससे आपके पास xy x plus to f4 इनका ت Verse denß प्लस एक्स प्लस फॉर यह किसके एक्वल है यह आपका 87 के एक्वाल है ठीक है अब 1 2 3 3 ठीक है यह क्या आपका 3x प्लस 2 और 4 6 is equal to 87 ठीक है तो 3x किसके एक्वल होगा फैंड्स यह इस तरफ जला जाएगा तो 87-6 is एक्वल टू 81 ठीक है ना तो 3x है तो x किसके एक्वल होगा यह 3 यहां पर मल्टिप्लाई में x के साथ तो इस तरफ आके यह डिवैडम हो जाएगा तो 81 डिवैड़ भाई twenty three bucks 203 टू ऑच्वेड़ लुचब ऑफिर तो घ्वाइज से क्या है तो सब्से चोटी संख्या कौंसी है एकसि है इंमें से सब्से चोटी संख्या क्या है एकसि एकस क्या निन 125 ग Remember 005 से देख लो अगर आपके मन में है तो आप मुझे डाउट लिखिए यहां पर कमेंट कीजिए या फिर टेलिग्रम ग्रूप पर मुझे मैसेज कीजिए ठीक है अब चलते हैं आइस के टॉपक के तरह जो पहला कुशन फैंट्स हमेनी वर्माइश टूगैटर मेक वन ट्रॉंटिफाइव थो कितने एक बाटेज चलते मिल खर एक सोबतीश करण वर्माई थीन बनाएंगी ठीक है त्यक्व पांच जिक के मिल खर展ंगा ल्गे कनीच द्रफपर कि उद्ने try ज हाइए लेय। 6 सिख्के बनादेंगे ویسसे है 1 एक सिख्क बनाता एक बढ़ा 6 तो 125 बढ़ा 3 कितने सिख्के बनाएगे तो हम वैसे उसी packs वरड उसे करेंगे 125 बाइट इसाइख इसको डिवाईट करेंगे वन अबंबय शिक से ठीक है ना 1 by 6 से अब यहां पर दिवाइड में तो इस तरह ए मुल्टिप्लाई मुझेगा 125 डिवाइड भाई 3 मुल्टिप्लाई 6 3 बन जा 3 3 2 जा 6 125 दुनी 250 तो यहां पर अंसर जो आपका आएगा वो आएगा 250 मतलब 251 by 6 मिलके बनाएंगे 125 by 3 क्लियर हैं चीजे ओके अगर क्लियर हैं तो वीडियो को लाइक कर दीचिए अधर्वाइज आप अपने डाउट्स कंप्लेंड सुजेशन अब मुझे कमेंट कीजिए अफे ट्रेल ग्राम में मैंसेज कीजिए क्लियर है चले अंग लिकेशन के तरफ यह सोर नों कुस्तों लि एक आपकी 5 x 6 और दूसरी है 3 x 4 इनमेंसे पूछा है कि इनमेंसे कौन सी जो फ्रैक्शन है वो बढ़ी है तो आप इनके सभी के डैनोमेटर सेम कर लो वह आपका काफी लेंथी बढ़ेगा आप इनको डैसिमल में चेंज कर लो 7 टेबल नहीं जारी 0 कर दिया ठीक है यहां पर क्या हो गया ट्रवन्टी हो गया आपका 7 टूजा 14 हम दो तक की एक ही पॉइंट के बाद एक डिजिट तक ही करते हैं तक कि कुशन जल्दी से सोल हो जाए ठीक है यहां पर क्या होगा जीरो पॉइंट टैन हो गया तरी तीजा 9 ठीक है यह से बढ़ा हो गया अब यहां पर किया 5 by 6 है जीरो पॉइंट यह 50 हो गया 6 7 जा 6 8 जा 48 इसको यहीं पर छोड़ देते हैं इसके बाद 0.30 हो गया 4 7 जा 78 तो इन में से इसने पुछा ग्रेटेस्ट कुन सी सबसे बड़ी कुन सी है तो सबसे बड़ी क्या आपकी 0.8 है 0.8 किस की आई है यह आई है 556 की तो 0.001 और 001 के उपर बाहर लगा होगा फिक है इस एक PORT व whatsplex की तो तुलसे धियन से समझ रहा अब पॉइंट के बाद थीक है है अब दो डिजिट पर क्यों है है चुंक है 결व十 डिवाटर नौन है is अनुंचक यूच गतंव हों इसको बार को in amazon को सब्सक्राइब करें तो आघराए तो यहां पर उपर यह उपर बार कया है तो यहां पर क्याने है तो वह बसक्त रहा जाएगा one by triple nine इसको इकवल है यह one by triple nine के ठीक है clear है चीज़े चलते हैं एक लिकेशिन इत्राफ कि जो प्रक्राइब जीरो पेंट one two three is equal two and two three के ऊपर क्या है बार है और one बिना बार के है ओके इस तरह की questions को कैसे करने देखो जितने भी पॉइंट के बाद जितने भी डिजिट पे बार हो उसके लिए तो मैंने आपको क्या पता है था इतने ही नाइल लगाने है अब जितने भी बार नहीं है उतने पीछे जिरो लगा दो और बार वाले नंबर को टोटल में से माइनस कर दो ठीक है कैसे करना देखो इस नो आएंगे तो आएंगे अब बार कितने पर नहीं एक पर नहीं तो उतनी ही जीरो यहां तक समझ आया अब जिसके उपर बार नहीं उसको उपर वाले में से माइनस कर दो ठीक है आगया समझ आपके अब इसको सॉल करेंगे तो क्या है आपका 122 डिवैड़ बाई 990 बाई न प्रेक्शन में देख लिए ना आपके के हैं या फिर इसको और भी छोटा किया गया तो जिससे भी डिवाइड हो रहा है उससे इसको डिवाइड कर दो ठीक है समझ आया एक फिर से बता देता हूं जीरो पहिंट वन टू थी है तो थी के उपर बार है एक के उपर बार नहीं ह है तो जिसके उपर बार नहीं है वह तो उसमें से माइनस करना उपर आएगा आपका यह पूरा नंबर ठीक है जो आपका अच्छोता है उसमें तो आपका यह पूरा नंबर आएगा ठीक है अब जिसके उपर बार नहीं है उसको इसमें से माइनस कर देना है जितने के उपर बार है उतने नाइन लिख देने जितनों के उपर बार नहीं है उतने जीरो लिख देनी है और यह कि एक मैनेस करेंगे तो डिवाइड़ बाई 990 यह आपका अंसर आज आएगा आप ऑप्शिंस में देख लेना कि सिर्फ इतने ही ऑप्शिंस दिया गया है फिर सिकोर और ज्य जो भी है जो भी आपको प्रेशान ही आ रही है इन क्वेशन को सॉल करने में मुझे कमेंट कीजिए मुझे सेंड कीजिए ओके चलते हैं अगले केशन इक्राफ जो अगले केशन आपका बैंट 0.247 इस कनवर्टेड ऐसे फ्रेक्शन बार रिजल्ट इस इस केशन का अंसर मैं नहीं बता हूँगा यह कुछन आपको खुद सॉल करना काफी आसान है दो कुछन इस तरह के मैं आपकी कराच कौं ठीक है इस कुछन का सॉलिशन मैं नहीं करा हूँगा अभी सॉल किजिए कॉपी पैन उठा लीजिए और साथ की साथ सॉल करके मुझे कमेंट कीजिए अंतर कीजिए अभी इसी लाइव चैट में देखते हैं तब तक वीडियो कंप्लेट होती तब तक कितने बच्चेस के अंसर कमेंट करते हैं ठीक है तो चलते हैं अंग लिक्शन की तरह जो अगले दिफरेंस ओफ 5.76 बार एंड 2.3 बार इस ठीक है तो 5.7676 के उपर बार लिख सकता हूं 5 plus 76 divide by 99 क्यांकि बार कितने के उपर है 2 के ऊपर है न तो दो बार उतने ही बार नो लिखती है ठीक है अब इसको क्या लिख सकता हूं 2 plus 3 3 एक के उपर 2 है तो एक ही 9 ठीक है 5 में इसे 2 माइस करूंगा तो कितना आगा अपका 3 3 प्लस अब 76 divided by 99 माइनस 3 by 9 99 यह आपका हो गया वंजा पे और 76 वंजा 76 माइनस अब 9 11 जा 99 11 3 जा 33 यह आपका आगया अब इसको आप मैंस कर गए 76 3 & 734 43 divided by 99 क्या आगया अंसर आपका 3 प्लस 43 डिवाइड बाइड नाइन आप इसको चेंज कर लेते हैं इनका पूछा है तो इसी फॉर्म में आपको अंसर करना है तो 3 प्लस 43 डिवाइड बाइड नाइन नाइन तो 5.76 को मैंने के लिखा था 5 प्लस 76 डिवाइड बाइड ना सब्लस ब्लस फॉर्म में अंसर ब्लस डिवाइड नाइन कितने बाइड दो भार है तो उपर उतने ही डिजिट पे बार लग जाएगा तो बार नाइन है तो दो डिजिट पे बार लगा दिये यह क्या हुगा आपका 3.43 ठीक है अंसर आपका 3.2 वार 4 3 यह तो चलते हैं अगले के सिद्स नित अपको अंजर खेजिए के लावा एक का वीडियो को लाइक कर दिजिए अपने अपने फ्रेंट के किसी भी परकार कि कोई प्रॉब्लम में किसी भी क्रेंट से तो मुझे कमेंट करके बताईए या भी टेलिग्राम ग्रूप में मुझे मैसेज कीजिए चलते हैं इसके बाद अगले क्रेंट की तराफ मीम माणा ओने हम पए माइनस करना ठीक है और टोबर now if 9 ऑटि जियनगे और Кिस पर नहीं एक पर नहीं एक उटने आप यहां पे 0 लगाएंगे ठीक है अब इसको sol कर टू प्लस इसमें से माइन मैंस करेंगे तो यह आगा अगया अगया 346 डिवाइड बाई 990 399 0 okay यहां तक अगर हम इसको मिक्स्ट्रेक्षिन में करवन्ट करें तो क्या होगा अगया तो इस 3 4 6 divided by 9 9 0 अगर आपके options mixed fraction में है तो आपका अगया 2 is 3 4 6 by 9 9 0 अगर आपके जो answer proper fraction में है तो इसको आप इसको change कर लेना कैसे change करेंगे आपका है 2 is 3 4 by 6 divided by 9 9 0 पहले तो इनके multiply करते हैं फिर जो result आता है उसको इसमें add कर देते हैं ऐसे करते हैं यह आपका same ही रहता है तो पहले 9 9 0 को हम 2 से multiply करते हैं 2 0 0 2 9 18 1 2 9 18 and 1 19 कितना आ गया 1 9 8 0 अब उसमें add करना 3 4 6 क्या add करना 3 4 6 तो आपका अंसर क्या जाएगा 2 3 2 6 ओके और डैनामेटर क्या रहेगा ताकि वह भी इन classes के साथ जोड़ सकें अगर अपने भी तक इन classes को जोइन ने किया तो भी जोइन कर लिजिए वसके लिए आपको सक्सेस पन को subscribe करना होगा और साथ में लेकिन पर टैप करना होगा ठीक है जैसे कि आपके सभी classes के notification सीधा आपके पास पहुंच आए इसके ब बड़ी से बड़ी ठीक है जो भी आपकी decimals के question बन देते हर टाइप की question मैं आपके साथ आज यहां पर discuss कर चुक हूँ और उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो काफी अच्छे लगी होगी अगर आपको अच्छे लगी तो वीडियो को like और share करना ना बूलें अगर नहीं एक जाम के point of view से number system से जिस तरह के question पूछे जाते हैं उस तरह से friends आपका number system का topic cover होचका है पूरा complete हो गया है और उमीद करता हूँ कि सभी questions सभी math, concept और trick आपको अच्छे लगे होगी और आपको समझ आए होगी ठीक है तो मिलते हैं अंगली class में friends this is the end of the session thank you for watching this video share value is a good luck success point music music